गणतंत्र दिवस पर ध्वजारोहण एवं किसान संगोष्ठी कार्यक्रम का हुआ आयोजन। स्मार्ट कृषि कार्यक्रम के अंतर्गत Vodafone Idea Indus Tower Limited और सॉलिड रेडार संस्था के माध्यम से चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2023 के अवसर पर झालावाड़ ज़िले की ग्राम पंचायत मोड़ी भीमसागर में स्थानीय ग्राम पंचायत के सरपंच सत्यनारायण शर्मा द्वारा ध्वजारोहण किया गया। तत्पश्चात भारत माता की पूजा करते हुए किसान संगोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसमें 50 किसानों ने भाग लिया। कार्यक्रम के दौरान सॉलिड रेडार संस्था से रामबाबू लोधा द्वारा सभी किसानों को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएँ देते हुए स्मार्ट एग्री कार्यक्रम एवं सॉलिड रेडार संस्था के बारे में जानकारी दी एवं उन्होंने बताया कि संस्था द्वारा स्वचालित मौसम केंद्र स्थापित किए गए हैं, जिससे किसान भाई seven zero six five double zero five zero five four पर कॉल करके या एप्लीकेशन के माध्यम से मौसम संबंधी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वर्तमान में मौसम में हो रहे अस्वाभाविक परिवर्तनों के कारण कृषि कार्य एवं फ़सल उत्पादन पर बहुत प्रभाव पड़ा है। इन प्रभावों में फ़सल में कीट व्याधि, असमय वर्षा, मानसून की कमी, मानसून का असमय आना, भूजल में कमी, फ़सल की क्रांतिक अवस्था में नमी की कमी आदि समस्याएँ उत्पन्न हो रही हैं, जिससे किसान की लागत बढ़ी है और उत्पादन घट रहा है। अतः आज समय की आवश्यकता है कि हमारे किसान इन सभी परिस्थितियों को समझें और मौसम की सही और सामयिक जानकारी से सशक्त होकर फ़सल पर हो रहे मौसम के दुष्प्रभाव से बचें एवं अधिक उत्पादन के लिए उन्होंने प्राकृतिक खेती के बारे में बताते हुए जीवामृत, अग्नि अस्त्र, कंडा पानी बनाने की विधि बताई एवं बर्मी खाद बनाने की विधि भी बताई। इसके पश्चात सरपंच सत्यनारायण शर्मा द्वारा किसानों को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएँ देते हुए अपने विचार व्यक्त किए। ग्राम पंचायत सचिव सत्यनारायण भील द्वारा किसानों को सरकार द्वारा चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं के बारे में बताया गया। अंत में संस्था सॉलिड रिडार्ड द्वारा किसान कंवरलाल माली को सॉइल मॉइस्चराइज इंडिकेटर दिया गया, जिससे गाँव के सभी किसान खेत में नमी एवं फ़सल में पानी कब देना है, यह जान सकेंगे। इस अवसर पर संस्था से राधेश्याम भील सहित आसपास के 50 किसान उपस्थित रहे। BPA NEWS संवाददाता किशोर तंवर की रिपोर्ट।